हेलो बच्चों, तो भाई कैसे हो आप सभी? I hope सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बड़े होंगे और एकदम मस्त होंगे बच्चों। Welcome to this amazing platform of PhysicsWallah और तुम्हारा PW Foundation के चैनल पे जो सीरीज चल रही थी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, उसमें मैं अगला सेशन लेकर आ चुका हूं, यानी कि तुम्हारे कमल सर तुम्हारा नया सेशन जो है circles का वो लेकर आ चुके हैं। तो भाई यहां पर हम बात करने वाले हैं किस चीज के बारे में, भाई सर्कल के most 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 important questions के बारे में। भैया इस चीज के बारे में बात करेंगे कि भाई सर्कल क्या है, सर्कल किस खेत की मूली का नाम है और क्या-क्या चीजें हैं जो कि इसमें इंपॉर्टेंट है। ठीक है कि भैया सर्कल के अंदर हमारी क्या-क्या चीज होती है, जैसे कि सर्कल के अंदर एक सेंटर होता है भाई, सबसे पहली चीज। ठीक है, मतलब कि एक वो पॉइंट जिससे सर्कल की जो बाहर वाला सरकमफ्रेंस है, ठीक है, वो हमेशा सेम डिस्टेंस पे रहे, या फिर हम बोल सकते हैं कि एक ऐसी चीज जो कि इसकी एक और डेफिनेशन है सर्कल की कि भाई किसी पॉइंट से सेम डिस्टेंस पर जितने भी पॉइंट होते हैं उन्हें अगर एक साथ ले लिया जाए तो हमारे पास सर्कल बनता है, है ना। तो वो जो पॉइंट जिससे सारे पॉइंट सेम डिस्टेंस पर होते हैं उसे हम बोल देते हैं सेंटर, है ना, सेंटर ऑफ the circle. और सेंटर से सर्कल तक का जो डिस्टेंस होता है उसे हम बोल देते हैं रेडियस, है ना। क्या बोल देते हैं? रेडियस। अब जैसे कि ये रेडियस एकदम मस्त मस्त है, तुम लोग बताओ तुम्हारे हालचाल कैसे हैं? I hope सारे बच्चे एकदम बढ़िया होंगे और एकदम मस्त होंगे भाई। ठीक है, I know तुम लोग कह रहे होगे कि सर आज बहुत दिन बाद दिखे हो, सेशन बीच में कहां गायब हो गए थे, तो मैं बता देता हूं भाई तबीयत थोड़ी सी खराब हो गई थी, इस चक्कर में सेशन बीच में नहीं आ रहे थे, बट अब से रेगुलर सेशन आने शुरू हो जाएंगे तुम्हारे, कोई सेशन स्किप नहीं होगा, सारे सेशन एकदम टाइम से आएंगे बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के। ठीक है, हाँ, तो थोड़ा था बीच में फीवर वगैरह, तो तुम लोग भी अपना ध्यान रखो, मौसम चेंज हो रहा है, ठीक है, बीमार बीमार मत पड़ जाना, कभी पता लग रहा है मौसम की तरह तुम भी बदल जाओ, ठीक है, तो जरूरत नहीं है। ठीक है, तो भैया सर्कल के बारे में बात करना, और यहां पर मेनली जो बात होती है बच्चों इस चैप्टर में, सर्कल के class 10th का जो ये चैप्टर है, इसमें मेनली बात होती है टेंजेंट के ऊपर, कि अगर आप एक टेंजेंट बनाते हो सर्कल के ऊपर तो वहां पर क्या-क्या रिलेशन बन सकते हैं। जैसे कि सबसे पहली जो थ्योरम आती है वो क्या है, मैं तुम्हें यहीं पर इसी पेज पर सबको समझा दे रहा हूं ताकि तुम्हें सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो जाए कि भाई अगर, अगर इन केस तुम एक सर्कल पे एक टेंजेंट बनाते हो लाइक this, तुमने एक टेंजेंट बनाई और इस टेंजेंट का नाम है अपना क्या, इस टेंजेंट का नाम है अपना P पॉइंट से तुमने सर्कल पे एक टेंजेंट बनाई जो कि सर्कल को Q पर टच करती है। टेंजेंट सब जानते हो क्या होता है, जो सर्कल को केवल एक पॉइंट पर क्या करे, टच करे, इंटरसेक्ट करे, वो तुम्हारी क्या होती है, टेंजेंट होती है। ठीक है, तो ये भाई साहब ये क्या हो गई, ये तो हो गई तुम्हारी टेंजेंट, है ना, ये हो गई तुम्हारी रेडियस। ठीक है, और जहां पर तुम्हारा जो टेंजेंट है, जहां पर टेंजेंट क्या करती है, सर्कल को टच करती है, उसे बोलते हैं पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, है ना, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट। ठीक है, तो सबसे पहली थ्योरम जो बनती है बच्चों सर्कल में, जिससे क्वेश्चन तुम्हारा बनेगा ही बनेगा, वो क्या है, वो ये है कि भाई पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे आपका सर्कल की जो रेडियस होती है वो टेंजेंट के साथ परपेंडिकुलर होती है। यानी कि अगर तुम्हारा सेंटर है O, तो ये जो OQ है और जो OQP है, मतलब OQ क्या है, रेडियस है, PQ क्या है, तुम्हारा टेंजेंट है। तो ये जो टेंजेंट है वो क्या होगी, रेडियस पर परपेंडिकुलर होगी। क्या होगी, रेडियस पर परपेंडिकुलर होगी, यानी कि एंगल PQO या OQP will be 90 degree. एक तो ये है हमारी सबसे पहली थ्योरम इस चैप्टर की। ठीक है मेरे लाल, बहुत सिंपल है, बिना किसी दिक्कत के प्यार से समझ में आ गई कि भैया अगर तुम टेंजेंट बना रहे हो तो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पर जो तुम रेडियस मिलाओगे वो रेडियस और वो टेंजेंट दोनों आपस में 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, यानी कि आपस में परपेंडिकुलर होंगे। पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि भाई अगर तुम कहीं बाहर से, बाहर से तुम कोई पॉइंट लेते हो, जैसे यहां पर मैंने पॉइंट P लिया और इस पॉइंट से तुम मैक्सिमम कितनी टेंजेंट बना सकते हो, किसी सर्कल पर बाहर के पॉइंट से सर्कल पे मैक्सिमम कितनी टेंजेंट्स बन सकती हैं, याद रखना मैक्सिमम दो टेंजेंट बन सकती हैं। ठीक है, सर्कल के अंदर अगर कोई पॉइंट है, यहां पर अंदर अगर कोई पॉइंट है तो उससे कितनी टेंजेंट बन सकती है, कोई टेंजेंट नहीं बन सकती। और अगर कोई पॉइंट सर्कल के सरकमफ्रेंस पर है तो उससे कितनी टेंजेंट बन सकती है, केवल एक टेंजेंट, जैसे कि तुम यहां पर देख सकते हो इस पॉइंट पर इसके अलावा दूसरी कोई टेंजेंट बन नहीं पाएगी। ठीक है, तो ध्यान रखना अगर कोई पॉइंट सर्कल के अंदर है तो उससे सर्कल पे कोई टेंजेंट नहीं बनती है, अगर कोई पॉइंट सर्कल पे है तो उससे सर्कल पर केवल एक टेंजेंट बन सकती है, और अगर कोई पॉइंट सर्कल के बाहर है तो उससे सर्कल पे दो टेंजेंट बनाई जा सकती है। इतना सबको चमका के नहीं चमका, जल्दी से बताओ मेरे लाल, क्लियर हुआ या नहीं हुआ बच्चों? थोड़ा सा आराम से बोलते हैं क्योंकि गला अपना थोड़ा है खराब, ठीक है। तो जल्दी से बताओ क्लियर हुआ या नहीं? क्लियर है एकदम सफा चट सफेद व्हाइट बोर्ड आ गया। तो अब उसमें एक और चीज नोट कर लो कि भाई अगर तुम किसी एक पॉइंट से सर्कल पे दो रेडियस बना, क्या दो टेंजेंट बनाते हो, पी क्यू और पी आर समझ लो, ठीक है, तो ये जो दोनों टेंजेंट होंगी किसी एक पॉइंट से सर्कल पे बनने वाली दोनों टेंजेंट की जो लेंथ होती है वो हमेशा बराबर होती है, यानी कि P Q is equals to P R. और यही दो चीजें, यही दो थ्योरम तुम लोगों के सिलेबस में हैं और खत्म। यही दो थ्योरम तुम लोगों के सिलेबस में है, खत्म। पहली थ्योरम कि भैया सर्कल पर बनने वाली टेंजेंट और पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पर तुम्हारी जो रेडियस होती है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पर रेडियस और टेंजेंट के बीच में क्या होता है, 90 डिग्री का एंगल बनता है, सबसे पहली थ्योरम। और थ्योरम नंबर टू is कि भैया आपका किसी बाहर वाले पॉइंट से सर्कल पे बनने वाली दोनों टेंजेंट की जो लेंथ होती है वो इक्वल होती है। खत्म, टाटा गुड बाय गया, चैप्टर हो गया कंप्लीट। सर्कल में तुम लोगों का केवल इतना ही है। क्या कह रहे हो सर, पहली स्लाइड पे ही चैप्टर खत्म कर दिया? नहीं नहीं, अब शुरू होंगे तुम्हारे क्वेश्चन। ये जो दो चीजें हमने पढ़ी हैं इसी से ही क्वेश्चन करना है। बेसिक बेसिक सी एक दो चीजें और हैं, याद रखना तुम, ठीक है, जो कि क्लास नाइन्थ में हमने पढ़ी थी, ठीक है। मैं यहां पर रिवाइज करा देता हूं क्लास नाइन्थ की कि अगर, अगर तुम सर्कल की एक कॉर्ड बनाते हो, एक कॉर्ड बनाते हो, गॉड नहीं बोल रहा हूं, कॉर्ड बोल रहा हूं, ठीक है। तुम अगर सर्कल की एक कॉर्ड बनाते हो, जैसे कि हमने यहां पर बनाई कॉर्ड ए बी, ठीक है, और इस कॉर्ड से तुम क्या करते हो, इस कॉर्ड पर तुम सर्कल के सेंटर से एक परपेंडिकुलर डालते हो। सर्कल के सेंटर से तुमने इस पर क्या करा, एक परपेंडिकुलर डाल दिया, ये, ये 90 डिग्री है, ठीक है, परपेंडिकुलर हो गया तुम्हारा ओसी, ये ओसी परपेंडिकुलर हो गया। तो याद रखना कि जो ये परपेंडिकुलर है वो तुम्हारी कॉर्ड को क्या कर देगा, बाइसेक्ट कर देगा, यानी कि आपका AC is equals to होगा बीसी के। ये क्लास नाइन्थ में पढ़ने वाली हमारी थ्योरम है। ये क्या है जो तुमने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा, ये, ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, काम आएगी, ठीक है। कि भैया आपका जो रेडियस, मैं बता देता हूं, कोई कॉर्ड होती है सर्कल की, सर्कल की कोई कॉर्ड होती है तो सेंटर से सर्कल की कॉर्ड पर एक परपेंडिकुलर जो होता है वो उसे क्या करता है, वो उसे क्या करता है बच्चों, बाइसेक्ट करता है। याद रखना इस चीज को। सबको क्लियर हो गई ये बात, समझ में आ गया?
चलो बहुत ही बढ़िया, बेहतरीन, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। अब इन चीजों को दिमाग में रखते हुए हम क्या करेंगे, हम चलेंगे सीधा हमारे क्वेश्चंस की तरफ। बढ़ा जाए क्वेश्चन की तरफ। चलो मेरे लाल, तो शुरू हो जाओ, कार्यक्रम को आगे बढ़ाया जाए। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन बच्चों बहुत ही सिंपल है, ठीक है। अब यहां पर दो तीन चीजें हैं जिनका तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा, और जो कॉन्सेप्ट है, जो बेसिक बेसिक से कॉन्सेप्ट है वो मैंने पीछे समझा दिए, और जो कॉन्सेप्ट है वो तुम्हें यहां पर याद दिलाता चलूंगा मैं। क्लास नाइन्थ के बहुत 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 सारे कॉन्सेप्ट इसमें यूज होंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है वन मार्क के लिए, ठीक है, वन मार्क क्वेश्चन है, आराम से सॉल्व हो सकता है। क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, पहले क्वेश्चन को पढ़ो फिर फिगर को समझने की कोशिश करो। एक बार तुमने फिगर समझ ली तुम्हारा पूरा का पूरा खेल हो जाएगा खत्म, ठीक है मेरे लाल। ध्यान से देखो, in the given figure AB is a chord of the circle, ठीक है, and AOC is its diameter. भाई ये ध्यान रखो, ये इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। Such that angle ACB is 50 degree, angle ACB, this is angle ACB which is 50 degree. If AT is the tangent of the circle, मतलब ये AT जो है ये टेंजेंट ऑफ द सर्कल है, at the point A, then find out angle BAT. हमें क्या फाइंड आउट करना है? हमें फाइंड आउट करना है एंगल BAT, BAT यानी कि ये वाला एंगल हमें निकाल के देना है भाई साहब को, दिस वन, ये एंगल हमें इन्हें निकाल के देना है। निकाल सकते हैं क्या? निकाल सकते हैं क्या ये एंगल? क्या ये एंगल निकाला जा सकता है? कोई बताएगा? भाई बिल्कुल निकाला जा सकता है। देखो जरा, तुम खुद दिमाग लगाओ, थोड़ा थोड़ा सोच के देखो। तुम्हारा ओ ए क्या है? ओ ए क्या है? सेंटर से सर्कल तक की दूरी, सेंटर से सर्कल तक का डिस्टेंस, यानी कि ये तो रेडियस हो गया। और ये भाई साहब क्या है? एटी। ये तो इन्होंने क्वेश्चन में खुद ही बताया कि एटी क्या है, एटी है तुम्हारा टेंजेंट। तो पॉइंट ए क्या हो गया, जहां पर रेडियस ओ ए और एटी मिल रहे हैं। तुम जानते हो कि पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे तुम्हारा रेडियस और टेंजेंट क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। तो यानी कि एंगल ओ ए टी 90 डिग्री है। अगर तुम्हें कहीं से भी ये वाला एंगल पता चल जाए, कौन सा एंगल बी ओ सी, ये वाला जो एंगल है, तो 90 डिग्री में से एंगल बी ओ सी को सब्ट्रैक्ट करके तुम आराम से एंगल बी ए टी निकाल सकते हो।
90 डिग्री में से एंगल बी ए सी को सब्ट्रैक्ट करके तुम आराम से एंगल बी ए टी निकाल सकते हो। हो जाएगा, हो जाएगा। अरे नहीं होगा तो मैं हूँ ना कराने के लिए, काहे थक रहे हो, आ जाओ करते हैं। देखो भाई बहुत प्यारी शानदार सी चीज है, ध्यान से समझेंगे। यहां पर तुम्हारा क्लास नाइन्थ का एक कॉन्सेप्ट यूज होगा कि सेमी सर्कल में बनने वाला हर एक एंगल 90 डिग्री का होता है, ठीक है। सो हम कहेंगे बिकॉज या फिर as, as AOC is the diameter, is the diameter, so अपने पास क्या आएगा, अपने पास आएगा एंगल CBA या angle ABC, this angle, angle ABC is 90 degree. भैया क्यों? Angle ABC is equals to 90 degree. भैया क्यों सर ये क्यों लिख दिया? क्योंकि मेरे लाल AOC क्या है, डायामीटर है। डायामीटर क्या करता है, सर्कल को दो सेमी सर्कल में बना देता है, और सेमी सर्कल के अंदर बनने वाला हर एक एंगल 90 डिग्री का होता है। सिंपल सी चीज है, क्लास नाइन्थ में पढ़ा था। तो भैया ये हो गया डायामीटर, डायामीटर ने क्या करा, सेमी सर्कल बनाया, तो सेमी सर्कल के अंदर बनने वाला जो एंगल है एंगल ए बी सी, ये 90 डिग्री होगा, ठीक है। रीजन लिख देते हैं यहां पर बड़े बड़े शब्दों में, देखो आगे मैं रीजंस नहीं लिखूंगा, यहां पर मैं बता रहा हूं, ठीक है। Angle in semi circle, angle in semi circle, इसलिए 90 डिग्री है, ठीक है। क्लियर हो गई बात? चलो अब इसके अलावा बच्चों देखो, जिस बच्चे को इस चैप्टर की थ्योरी और भी अच्छे से समझनी है मैं बता देता हूं, मैंने ये चैप्टर माइंड मैप सीरीज में करा रखा है, ठीक है। माइंड मैप सीरीज में ये चैप्टर मैंने ऑलरेडी करा रखा है, तुम लोग वहां पर भी देख सकते हो इस चैप्टर की थ्योरी और अच्छे से, ठीक है। चलो तो अब ये आ गया। अब एक बात बताओ बच्चों, हमारे पास एंगल ए सी बी है, हमारे पास एंगल ए बी सी है, क्या हम एंगल बी ए सी नहीं निकाल सकते? ये वाला एंगल क्यों नहीं निकाल सकते भाई? बच्चों का खेल है निकालना। ट्रायंगल के दो एंगल पता है, तीसरा एंगल निकाल लो तो लगा दो भाई। इन ट्रायंगल ए बी सी अपने पास हो जाएगा angle A B C plus angle A C B plus angle B A C is equals to 180 degree. Triangle के तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दी मैंने यहां पर। एंगल एबीसी की वैल्यू है 90 डिग्री, एंगल एसीबी की वैल्यू कितनी है? गिवन है 50 डिग्री। एंगल बीएसी हमें निकालना है, is equals to 180 degree. Angle BAC की वैल्यू कितनी आ जाएगी? बीएसी हो जाएगा, देखो 90 और 50 कितना हो गया? 140, 140 इधर जाकर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, 180 माइनस 140 कितना हो गया? 40 डिग्री। ये लो भैया, ये आ गया हमारा 40 डिग्री, खत्म बात। ये कितना आ गया? ये आ गया अपना 40 डिग्री, ये वाला एंगल आ गया 40 डिग्री, ये वाला एंगल आ गया 40 डिग्री। अब अगर ये 40 है, ठीक है, ये पूरा का पूरा 90 है, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा? BAT कितना हो जाएगा? BAT 90 माइनस 40, 50 डिग्री आ गया, खत्म बात। वो तो हम शॉर्टकट में कर नहीं सकते, हमें पूरा लिखना पड़ेगा, नहीं तो डायग्राम डायग्राम में क्वेश्चन सॉल्व कर देता भाई साहब। ये तो मैं ये क्वेश्चन तो मैं डायग्राम डायग्राम में सॉल्व कर देता, लेकिन क्या करूं, तुम्हें समझाना जो है पूरा का पूरा। देखो क्या आएगा भाई, हम लिखेंगे यहां पर तमीज से कि भैया हमारा angle OAT is equals to 90 degree. क्यों? हमारा OA and AT at OA perpendicular to AT, radius and tangent and tangent at point of contact, ठीक है, at point of contact. तो रेडियस और टेंजेंट हमारी पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे क्या होती है? परपेंडिकुलर होती है, इसलिए परपेंडिकुलर है, इसलिए एंगल OAT कितना है? OAT 90 डिग्री है। तो अपने पास जो हमें निकालना है वो कितना हो जाएगा? अपने पास आ जाएगा angle BAT is equals to angle OAT minus angle BAO या angle BAC। Angle BAC और एंगल BAO दोनों एक ही चीज है, क्योंकि O और C एक ही लाइन पर पड़ रहे हैं, तो एंगल BAO ले लो चाहे एंगल BAC ले लो, एक ही बात है, ठीक है। इसकी वैल्यू आप ऑलरेडी निकाल चुके हो, मैं यहां पर लिख भी देता हूं, एंगल BAO भी यही है, कितना है? दोनों 40 डिग्री है। तो अपने पास क्या आ जाएगा? Angle BAT will be equals to angle OAT की वैल्यू कितनी है? 90 डिग्री माइनस 40 डिग्री, कितना हो गया? Angle BAT will be equals to 50 degree. मैंने बोला था कि तुम्हारा क्लास नाइन्थ के कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा यूज होंगे यहां पर। This is our answer, ठीक है। मतलब कि तुम्हारा ये वाला तो कॉन्सेप्ट सिर्फ एक ही बार लगा, class 10th का जो टेंजेंट और रेडियस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे परपेंडिकुलर होते हैं वो तो एक ही बार लगा, उसके अलावा क्या लगा? एंगल सम प्रॉपर्टी लगी, उससे पहले एंगल इन सेमी सर्कल लगा, बहुत सारी चीजें हैं। तो option number C is absolutely correct, 50 degree. Clear है बच्चों?
सबको समझ में आ गया? क्वेश्चन हो गया बढ़िया एकदम। चमका के नहीं चमका जल्दी से बताओ बच्चों, चमका के नहीं चमका? क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है from a point P, from a point P which is at a distance of 13 centimeter from the center O of a radius of a circle of radius 5 centimeter, the pair of tangent PQ and PO, PR, PQ और PR to the circle are drawn, then the area of the quadrilateral PQOR। ठीक है भाई, तो अब देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। तुम्हें निकालना है PQOR, यानी कि PQOR का क्वाड्रिलेटरल का एरिया। ध्यान से देखो भाई क्या करना पड़ेगा तुम्हें। तुम्हें दे रखा है कि तुम्हारा पॉइंट P से दो टेंजेंट बनती हैं, पॉइंट P तुम्हारा सेंटर से 13 सेंटीमीटर की दूरी पर है, ठीक है, रेडियस दे रखी है 5 सेंटीमीटर। डायग्राम तुम्हारे सामने है, क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, मुझे नहीं लगता इसमें कुछ करना है। तुम्हें इसका रेडियस निकाल, तुम्हें क्या निकालना है, एरिया निकालना है। तुम्हें दिख रहा है इस ट्रायंगल को तुम्हारी ये क्या है, देखो ध्यान से, टेंजेंट है, PQ क्या है, टेंजेंट है, OQ क्या है, रेडियस है, ठीक है। रेडियस और टेंजेंट पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे क्या होती हैं, परपेंडिकुलर होती है, यानी कि 90 डिग्री होगी। यानी कि हमारा ट्रायंगल PQO एक राइट एंगल ट्रायंगल है। राइट एंगल ट्रायंगल में हमें PO पता है 13 सेंटीमीटर, QO पता है 5 सेंटीमीटर, क्योंकि ये रेडियस है, गिवन है, और हमें P से सेंटर का डिस्टेंस तो पहले ही दे रखा है 13 सेंटीमीटर, ठीक है। दो साइड पता है, पाइथागोरस थ्योरम लगा के तीसरी साइड निकल जाएगी, ये वाली साइड निकल गई। हम ऑलरेडी जानते हैं कि हमारा जो सर्कल में किसी पॉइंट के बाहर, सर्कल के बाहर किसी पॉइंट से अगर तुम दो टेंजेंट बनाते हो उनकी लेंथ होती है इक्वल, तो जितनी इसकी आएगी उतनी इसकी हो जाएगी। अब आपके पास दो ट्रायंगल बनेंगे जिनकी जो साइड्स हैं वो बिल्कुल इक्वल है, तो इनका क्या होगा, साइड्स इक्वल है तो सीधी सी बात है इनका जो एरिया है वो भी इक्वल हो जाएगा। यानी कि एक ट्रायंगल का एरिया निकाल लो, दूसरे का अपने आप निकल जाएगा, दोनों को ऐड कर दो, क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकल गया, खत्म बात। जल्दी से सॉल्व करो, देखो क्या आएगा। हम लिखेंगे एंगल, हम लिखेंगे PQ is perpendicular at OQ because radius जो कि हमारा OQ and tangent, tangent are perpendicular perpendicular at point of contact. तो भाई देखो सीधी सी बात है, क्वेश्चन तो सॉल्व हो चुका है ऑलरेडी। सो हमारे पास क्या आ जाएगा, angle P Q O is 90 degree. So हमारा क्या बन गया, पी क्यू ओ 90 डिग्री है, तो triangle P Q O is a right angle triangle. तो in right angle triangle P Q O हमारे पास क्या आ जाएगा, 90 डिग्री के सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज होती है, तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो होगा वो बाकी दोनों साइड के स्क्वायर के सम के इक्वल हो जाएगा, यानी कि पी ओ का स्क्वायर इक्वल हो जाएगा पी क्यू का स्क्वायर प्लस ओ क्यू के स्क्वायर के। ठीक है, तो हमारे पास पी ओ की वैल्यू है कितनी, 13, तो 13 का square is equal to P Q की वैल्यू हमें चाहिए, तो पी क्यू को ऐसे ही छोड़ दो, ओ क्यू की वैल्यू कितनी है बच्चों, 5 है, तो 5 का स्क्वायर। ठीक है, 13 का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा, 13 का स्क्वायर हो गया 169 is equals to P Q का स्क्वायर, इसे ऐसे ही रहने दो, और ये हो जाएगा हमारा प्लस 5 का स्क्वायर हो गया 25। ये इधर जाकर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो अपने पास आ गया P Q is equals to square root के अंदर 169 माइनस 25 करेंगे, 169 माइनस 25 करोगे तो ये आ गया 144। 144 को स्क्वायर रूट से बाहर निकालेंगे तो ये आएगा प्लस माइनस 12, लेकिन हम खाली प्लस का 12 लेंगे क्योंकि लेंथ कभी माइनस में तो जाएगी नहीं, तो हम ले लेंगे प्लस का 12, यानी कि पी क्यू की वैल्यू आ गई 12 सेंटीमीटर। ठीक है, अब हम जानते हैं हमारा पी क्यू क्या हो जाएगा, P Q will be equals to P R. P Q कितनी आ गई, पी क्यू आ गई हमारी 12 सेंटीमीटर। तो अगर ये 12 सेंटीमीटर है तो भाई साहब ये भी 12 सेंटीमीटर होगी, ये भी 12 सेंटीमीटर होगी। ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकालना कोई बड़ी बात नहीं, और ये इक्वल क्यों है, क्योंकि भैया ये एक पॉइंट से बनने वाली रेडियस क्या है, टेंजेंट है। P Q is equal to P R is equal to कितना हो जाएगा, 12 सेंटीमीटर। रीजन दे दो साइड में यहां पर बगल में, क्या, टेंजेंट्स फ्रॉम सेम पॉइंट। ठीक है, हो गया इतना। अब अपने पास क्या आ जाएगा भाई फाइनली निकलकर, देखो in triangle P Q O, ठीक है, इन ट्रायंगल PQO अपने पास क्या आ जाएगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल PQO। भैया PQO कैसा ट्रायंगल है, इसमें एक एंगल है 90 डिग्री, तो PQ हो जाएगा right angle triangle. Right angle triangle का एरिया निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, one by two base into height. Right angle बनाने वाली एक साइड को बेस ले लो, एक साइड को हाइट ले लो, तो बेस हो गया हमारा OQ, one upon two into OQ into PQ, ठीक है, बेस इंटू हाइट, तो one upon two into OQ की वैल्यू है 5 और PQ की वैल्यू है 12, अभी अभी निकाली है, 2 से इसे डिवाइड कर देंगे तो ये आ गया 6, 6 5 जा 30 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आ गया area of PQO, area of PQO आ गया हमारा। एरिया ऑफ PQO ये कितना हो जाएगा, हमें निकालना है किसका एरिया, हमें एरिया निकालना है बच्चों हमारे area of quadrilateral P Q, PQOR का, OR कितना हो जाएगा मेरे लाल, अगर PQOR का निकालोगे PQOR, तो इसमें हमारे पास दो ट्रायंगल आ रहे हैं, PQO और PRO। तुम खुद देखो PQO और PRO ऐसे ट्रायंगल है जिनकी साइड्स इक्वल हैं, दोनों का एरिया बिल्कुल सेम निकल कर आएगा। तो ये हो जाएगा हमारा area of triangle PQO plus area of triangle PRO, दोनों की वैल्यू बिल्कुल सेम ही होने वाली है, चेंज कुछ नहीं होगा। तो वैल्यू यहां पर पुट करो, कितना हो जाएगा, इसकी 30 थी, इसकी भी 30 हो जाएगी, 30 और 30 कितना हो गया, 60 सेंटीमीटर स्क्वायर। और यहां पर हमारा क्वेश्चन हो गया खत्म। ठीक है, कितना आंसर आ गया, 60 सेंटीमीटर स्क्वायर, और इसके साथ हमारा आंसर यहीं पर खत्म हो जाता है। ठीक है, क्लियर हो गई बात। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बच्चों, 60 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि option number A is absolutely correct. Clear है भाई, option number A is absolutely correct. किसी को कोई दिक्कत? आसान सा था क्वेश्चन ये भी। डायग्राम का ध्यान रखना और जो तुमने थ्योरम्स में छोटी छोटी चीजें पढ़ी हैं उन्हें याद रखना है। अब आगे से मैं थ्योरम्स बस बोल के बताऊंगा, लिखवाऊंगा नहीं, बहुत टाइम जाता है भाई इसमें। ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कहता है कि in the given figure from an external point P, two tangents PQ and PR are drawn to a circle of radius 4 centimetre. मतलब कि पॉइंट P से भैया 4 सेंटीमीटर के सर्कल पे क्या बनती है, दो रेडियस बनती है। If angle QPR is 90 degree, तो एंगल QPR given है हमें, ये वाला एंगल 90 डिग्री।
90 डिग्री। तो हमसे कह रहा है, हमसे कह रहा है then the length of PQ। तो यार देखो इस क्वेश्चन में ज्यादा माथापच्ची करने की जरूरत है नहीं फालतू में। क्यों? देखो आपके पास एंगल OQP कितना होगा, आपके पास एंगल OQP होगा 90 डिग्री। मैं बता रहा हूं अब क्यों। OQ radius है, PQ क्या है, OQ radius है, PQ है तुम्हारी क्या, टेंजेंट। तो ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे क्या बनाएंगे, 90 डिग्री का एंगल। अगर मैं यहां पर एक और रेडियस बना दूं, अगर मैं यहां पर एक और रेडियस बना दूं OR, तो सेम तुम्हारा एंगल ORP ये भी कितना होगा, एंगल ORP भी तुम्हारा 90 डिग्री होगा, ये भी 90 डिग्री होगा भाई। क्यों? क्योंकि बच्चों ये भी हमारा क्या है, ये भी हमारा क्या है भाई, ये भी हमारा क्या है, अरे सिंपल सी बात है, ये radius tangent point of contact पे क्या बनाएंगे, angle ORP is also 90 degree. दोनों के लिए सेम रीजन है, रेडियस और टेंजेंट पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे परपेंडिकुलर होते हैं। ठीक है, तीन 90 डिग्री है, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा लो क्वाड्रिलेटरल की क्या होती है, चारों सम का एंगल 360 डिग्री होता है। तीन 90 90 90 270 हो गया, 360 माइनस 270 करेंगे, ये भी आ गया अपना कितना, ये भी आ गया अपना 90 डिग्री। ठीक है, तो भैया एक क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल 90 डिग्री बन रहे हैं। ठीक है, जिनमें से तुम्हें पता है कि तुम्हारा OQ, जो तुम्हारा OQ है वो क्या है, वो इक्वल है किसके, तुम्हारा OR के, क्योंकि दोनों के दोनों रेडियस है, ये इसके इक्वल है। तुम्हारा PQ equal है किसके, तुम्हारा PR के, क्योंकि सेम क्या बने हुए बच्चों, सेम पॉइंट से टेंजेंट बनी हुई है। तो ये क्या बन गया तुम्हारा PQOR जो है वो एक क्या होगा, PQOR एक क्वाड्रिलेटरल जो होगा वो एक स्क्वायर होगा। ठीक है, सीधी सी बात है। ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये एक स्क्वायर हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, एक स्क्वायर हो जाएगा। और अगर ये एक स्क्वायर है तो सिंपल सी बात है कि तुम्हारा ये क्या बन गया, ये एक क्वाड्रिलेटरल बन गया जिसके भैया स्क्वायर है, स्क्वायर है तो सीधी सी बात है ये, ये, ये और ये क्या हो जाएंगे, सब सेम हो जाएंगे। अगर तुम्हें इतनी माथापच्ची भी नहीं करनी, तुम्हें नहीं कहना कि स्क्वायर है, तुम ये भी बोल दोगे कि भैया चारों एंगल 90 डिग्री हैं, तो चारों एंगल 90 डिग्री कौन से क्वाड्रिलेटरल के होते हैं, या तो स्क्वायर के होते हैं या फिर होते हैं किसके, तुम्हारे रेक्टेंगल के। स्क्वायर के होते हैं तो सारी साइड्स इक्वल हो गई, और रेक्टेंगल के होते हैं तो बच्चों आमने सामने की साइड इक्वल हो गई। ठीक है, इसके अपोजिट साइड ये, तो ये 4 सेंटीमीटर आ गई। ये कितनी है, ओ आर रेडियस है, रेडियस तो हमारी 4 सेंटीमीटर है, इसके अपोजिट साइड ये, तो ये भी 4 सेंटीमीटर आ गई। बात खत्म, अपने आप पता लग रहा है स्क्वायर है। सिंपल सी बात, कुछ मत करो, बस इतना प्रूव करो कि इसके चारों एंगल 90 डिग्री हैं। वो कोई बड़ी बात है नहीं, बच्चों वाला खेल है। चारों एंगल 90 डिग्री है तो या तो ये स्क्वायर बनेगा या ये रेक्टेंगल बनेगा, कुछ भी हो, हमें रेडियस पता है, रेडियस से इसके अपोजिट साइड निकल कर आ जाएगी। ये वाली रेडियस इसकी अपोजिट साइड हो गई पी आर 4 सेंटीमीटर, ये भी रेडियस है 4 सेंटीमीटर, इसके opposite side P Q 4 centimetre. हमें क्या निकालना था, पी क्यू की वैल्यू, पी क्यू कितनी आ गई 4 centimetre. Option number B is absolutely correct. चलो भाई क्लियर हो गया सबको, आगे बढ़ा जाए, आगे समझ में इजी है यार, ये तो बच्चों वाला सवाल था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। Next question is like this. In the given figure, PQ is the tangent to circle with the center O at the point B. If AOB is 100 degree, then ABP is equals to. तो देखो भाई, हमें गिवन है कि AOB जो है ये 100 डिग्री है, हमें पूछ रहा है ABP कितना होगा, यानी कि ये वाला एंगल कितना होगा। सेम ऐसा क्वेश्चन कर चुके हैं हम थोड़ी देर पहले, क्यों भाई, हमें पूछ रहा है ये, ठीक है। अब हम ऑलरेडी जानते हैं क्या कि भाई साहब आपका OB क्या है, OB क्या है, OB है रेडियस, है ना, और PB क्या है भैया, PB है पॉइंट P से हमारी टेंजेंट, तो रेडियस और टेंजेंट के बीच में बनने वाला एंगल होता है 90 डिग्री, तो ये एंगल तो हो गया 90 डिग्री। एंगल OBP, मैं डायरेक्ट लिखूंगा अब, angle OBP is equals to 90 degree. Reason क्या है भैया, रीजन ये है क्योंकि भैया आपका किसी भी सर्कल की टेंजेंट और रेडियस पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे परपेंडिकुलर होती है, थ्योरम शुरुआत में ही बता दी थी, ठीक है। तो भाई अब यहां पर और क्या आएगा, आगे देखो, आगे हम कहेंगे कि भैया आपका ओ ट्रायंगल ले लो, कौन सा triangle AOB। In triangle AOB तुम्हें पता है कि OA is equals to हो जाएगा OB के। रीजन क्या है भैया, OA और OB दोनों के दोनों क्या है, रेडियस है। OA is equals to OB, दोनों के दोनों रेडियस हैं, रेडियस है तो भाई हमारा तो रेडियस इक्वल होते हैं। अब किसी ट्रायंगल में दो साइड्स इक्वल हैं तो उनके अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, पढ़ी है हमने थ्योरम। तो इसके अपोजिट एंगल बोले तो ये वाला, यानी कि हमारा OBA और OB के अपोजिट एंगल OAB, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। Angle OBA is equals to angle OAB। Reason, opposite, opposite angles of Equal sides of a triangle. सीधी सी बात है, ये तो इक्वल होते ही होते हैं, खत्म बात। अब बच्चों इन दोनों को मैं कह देता हूं कि इन्हें एज्यूम कर लो कि ये x है, ये क्या है, दोनों के दोनों x हैं, एज्यूम कर लो, ठीक है। तो तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, by angle sum property, by angle sum property अपने पास क्या आ जाएगा, तीनों एंगल्स का सम जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 180 डिग्री, यानी कि angle AOB plus angle OAB plus angle OBA will be equals to 180 degree. तीनों एंगल का सम 180 डिग्री हो गया। AOB की वैल्यू हो गई 100, ये तो हमें क्वेश्चन में दे रखी है। OAB की वैल्यू x और OBA की वैल्यू भी x, ये दोनों इक्वल हैं, ये हमें पहले से पता ही हो गया 180 डिग्री, ठीक है। 100 डिग्री इधर जाकर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, x प्लस x हो गया 2x, तो अपने पास आ गया 2x is equals to 180 minus hundred हो गया 80 डिग्री, ठीक है। 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया, x की वैल्यू आ गई 40 डिग्री, यानी कि अपने पास क्या निकल कर आ गया बच्चों, अपने पास निकल कर आ गया angle OAB is equals to angle OBA, और इन दोनों की वैल्यू आ गई 40 डिग्री, ठीक है। इसकी एंगल, इसकी वैल्यू 40 डिग्री, ये 40, ये 40, ठीक है। तुम्हें पहले से पता है ये पूरा का पूरा एंगल 90 डिग्री है, ठीक है। इसमें से ये सब्ट्रैक्ट कर दो, तुम्हारे पास ये बचेगा। तो एंगल ABP जो कि हमें निकालना है is equals to ABP news की बात नहीं हो रही है यहां पर, खाली ABP angle की बात हो रही है। Angle ABP is equals to angle OBP, OBP minus angle OBA, angle OBP minus angle OBA, तो हमारे पास बचेगा ABP बस, ठीक है। OBP 90 डिग्री है, रीजन तुम जानते हो क्यों, OB और PB पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है, किसका, टेंजेंट और रेडियस का, तो ये परपेंडिकुलर होंगे, बात खत्म। तो अपने पास हो गया कितना, angle ABP, angle OBP की वैल्यू है 90 डिग्री, एंगल OBA की वैल्यू है 40 डिग्री, ऑलरेडी निकाल चुके हैं, ठीक है। तो अपने पास आ गया कितना, angle ABP is equals to 50 degree, और ये क्वेश्चन भी अपना यहीं पर खत्म हो जाता है। क्लियर है बेटा, ये भी सबको समझ में आ गया, किसी को कोई दिक्कत इसमें? अपना option number A 50 degree is absolutely correct, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, आगे चलते हैं। जल्दी से बताओ चमका कि नहीं चमका, क्लियर है? आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, बेहतरीन बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत इजी इजी क्वेश्चन है, ठीक है। क्या कह रहा है, in the adjoining figure if A B C is a circumscribing a circle then find the length of BC. Delhi के cbse के पेपर में 2020 में आया हुआ है, ठीक है। हमें निकालनी है लेंथ ऑफ बीसी, और बच्चों इसमें उस थ्योरम का इस्तेमाल बहुत ज्यादा होने वाला है जो हमने पढ़ी थी कि भाई हमारा जो सर्कल के बाहर किसी एक सेंटर से, मतलब सर्कल के बाहर किसी एक पॉइंट से बनने वाली जो टेंजेंट्स होती हैं उनकी लेंथ इक्वल होती है, उसका भर भर के इस्तेमाल होगा यहां पर। तो सबसे पहले आप ध्यान से देखो, आपको पता लगाना है कि आपको गिवन क्या है। आपको गिवन है एपी कितना, 4 सेंटीमीटर, आपको गिवन है पीबी 3 सेंटीमीटर, और आपको गिवन है ए आर, सॉरी आपको गिवन है ए सी पूरा का पूरा ए सी। तो ये हो गया बच्चों कितना, ये हो गया आपका ए सी हो गया 11 सेंटीमीटर। अब देखो, आप जरा देखो, तुम ही देखो ना, तुम ही देखो ना, ये क्या हो गया, तुम ही देखो ना, गाना याद आ गया तो मुझे, ठीक है। ध्यान से देखो, पॉइंट ए से हमारा सर्कल पर दो रेडियस बन रही हैं, एक तो ए पी और एक ए आर। पॉइंट ए से सर्कल पे दो रेडियस बन रही हैं, ए पी और ए आर। सीधी सी बात है, दोनों की वैल्यू इक्वल होगी, यानी कि हमारा A P is equals to होगा ए आर के। तो ये कितना हो गया, ये हो गया हमारा 4 centimetre. A P is equals to A R, तो ए आर की वैल्यू आ गई 4 सेंटीमीटर। रीजन क्या है भैया, क्योंकि एक ही पॉइंट से बनने वाली टेंजेंट सेम लेंथ की होती है, आपको बता चुका हूं। तो ये भी हो गई 4 सेंटीमीटर। अब ए आर की वैल्यू 4 सेंटीमीटर है बच्चों, तो जरा मुझे ये बताओ कि तुम्हारा जो सी आर होगा वो कितना होगा। तो तुम कहोगे सर सी आर निकालना तो कोई सी बड़ी बात नहीं है। क्यों भाई, क्यों नहीं है बड़ी बात? क्योंकि हमारे पास पहले ही ए सी की वैल्यू है। हमारा जो सी आर है वो किसके इक्वल हो जाएगा, इसकी हमें कोई इतनी जरूरत नहीं है। इसकी जरूरत पता है हमें क्यों थी, खाली ताकि हम सी आर निकाल सकें। तो सी आर इक्वल हो जाएगा हमारा किसके, पूरे ए सी में से ए आर को सब्ट्रैक्ट कर दो, ए सी माइनस ए आर। तो हमारा C R will be equals to A C की वैल्यू कितनी है, ए सी की वैल्यू है 11 माइनस ए आर की वैल्यू कितनी है, ए आर की वैल्यू है 4, तो सी आर की वैल्यू हो गई 7 सेंटीमीटर। सी आर की वैल्यू आ गई 7। अब हो गया तुम्हारा काम, तुम्हें बी सी निकालनी है, तुम बी क्यू और सी क्यू की वैल्यू निकाल लो, ये भी सेम तरीके से निकलेगी। कैसे, देखो भाई, तुम्हारा पॉइंट बी से दो रेडियस, दो टेंजेंट बनती है, एक तो PB और दूसरी BQ, दो टेंजेंट बनती हैं PB और BQ, तो इन दोनों की जो लेंथ होगी वो इक्वल होगी, यानी कि दिस इक्वल दिस। ठीक है, तो आपके पास क्या आ गया, ये चीज लिखते हुए चलना है यहां पर, ठीक है, क्यों है ये, ये सारी चीजें तुम्हें लिखते हुए चलनी है, पता लग रही है मेरे कहने पे तुम लिख ही नहीं रहे हो। तो हमारे पास आ जाएगा B P is equals to B Q. Reason, tangents from the same points have same lengths. तो हमारे पास बी क्यू की वैल्यू आ गई कितनी, B Q is equals to आ गया, बी पी की वैल्यू तो हमें क्वेश्चन में गिवन थी, बी पी की वैल्यू है थ्री सेंटीमीटर, तो ये आ गया थ्री सेंटीमीटर। चलो इसकी तो जरूरत है हमें, ठीक। इसके अलावा आपका पॉइंट सी से क्या बन रहा है, पॉइंट सी से हमारी एक टेंजेंट बन रही है सी क्यू और दूसरी टेंजेंट बन रही है सी आर। तो भैया जब पॉइंट सी से ही दोनों टेंजेंट बन रही है तो दोनों की लेंथ इक्वल है, सी आर की लेंथ सेवन सेंटीमीटर तो इसकी भी सेवन हो गई, ये हमारी थ्री आई चुकी है ऑलरेडी। तो भाई देखो सेम चीज दोबारा होगी, क्या कि आपका C R will be equals to C Q. Reason same है, पॉइंट सी से दो टेंजेंट बन रही है, जब किसी एक पॉइंट से सेम पॉइंट से दो टेंजेंट्स बनती हैं तो उनकी रेडियस, उनकी लेंथ क्या होती है, इक्वल होती है। तो हमारे सी क्यू की वैल्यू आ गई कितनी, सी क्यू की वैल्यू आ गई सी आर के इक्वल, जो कि हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। सी आर की वैल्यू कितनी थी, सेवन सेंटीमीटर, ये रही, ठीक है। चलो अब आपको क्या निकालना था, आपको निकालना था क्या, बी सी। तो बी सी क्या है, B Q plus Q C या B Q plus C Q, बात खत्म। तो हमारे पास बी सी आ गया B Q plus C Q, ठीक है। तो बी क्यू की वैल्यू है हमारी कितनी, थ्री, सी क्यू की वैल्यू है सेवन, सेवन प्लस थ्री कितना हो गया, टेन सेंटीमीटर। और इसके साथ हमारा ये क्वेश्चन यहीं पर खत्म होता है। क्लियर है बच्चों? देख लो भाई एक बार, क्लियर है सबको? ये ये रहा, इसमें हमने भर भर के इस्तेमाल करा है हमारा उस वाली थ्योरम का कि भैया जब एक पॉइंट से दो टेंजेंट बनती हैं तो उन दोनों की लेंथ बिल्कुल इक्वल होती है। क्लियर हो गया बच्चों? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। क्या कह रहा है भाई नेक्स्ट क्वेश्चन? यहां पर यह कहता है in the given figure find the length P B. हमें क्या फाइंड आउट करना है? हमें फाइंड आउट करना है लेंथ पीबी।
तो मैंने तुम्हें अभी थोड़ी देर पहले समझाया था क्या, देखो तुम्हें क्या गिवन है, तुम्हें गिवन है तुम्हारा ए ओ फाइव सेंटीमीटर है, ठीक है। सब छोड़ो, सब छोड़ो, ये देखो तुम्हारा ए बी क्या है, ए बी क्या है, टेंजेंट है, ओ ए ओ पी क्या है, रेडियस है। तो पॉइंट पी पर भाई साहब, भाई साहब पॉइंट पी पर तुम्हारा एपी क्या है, टेंजेंट है, है ना, और ओपी क्या है, रेडियस है। तो पॉइंट पी है पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, और तुम जानते हो कि पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पर रेडियस और टेंजेंट हमेशा क्या होती हैं, रेडियस और टेंजेंट दोनों की दोनों भाई साहब परपेंडिकुलर होती हैं। तो हमारा O A sorry O P will be perpendicular to AP, which means angle OPA will be equals to 90 degree. Reason तुम लोग जानते हो कि भैया पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पर रेडियस और टेंजेंट क्या होती हैं, 90 डिग्री पर होती हैं। अब तुम ये भी चीज जानते हो, तुम्हें थ्योरम बताई थी मैंने शुरुआत में, बिल्कुल स्टार्टिंग में ही, क्या कि जब एक कॉर्ड पर, ये क्या है, ये है कॉर्ड, ये क्या है, ये है कॉर्ड, तो जब एक कॉर्ड पर कोई परपेंडिकुलर आता है, तुम जानते हो ये ऑलरेडी तुम प्रूव कर चुके हो कि ओपी क्या है, परपेंडिकुलर है, क्योंकि ये एंगल 90 डिग्री है, इसका मतलब परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो जब कॉर्ड पर एक परपेंडिकुलर आता है तो वो उसे क्या करता है, बाइसेक्ट करता है भैया, तो यानी कि एपी is equal to होगा पीबी के, ठीक है। So OP is perpendicular to AB, so it bisect, bisect AB. Why? You know the reason कि भैया कॉर्ड पर देखो, बड़े वाले सर्कल के लिए एबी क्या है, कॉर्ड है, तो कॉर्ड पर जो हमारा परपेंडिकुलर होता है वो उसे बाइसेक्ट करता है। तो यानी कि हमारे पास सिंपल क्या आ गया, AP is equals to PB. अब यहां से एपी निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, क्यों, ट्रायंगल एओपी ले लो, इसमें एक एंगल 90 डिग्री है, ठीक है, तुम्हें पता है ये 5 सेंटीमीटर है, ये 3 सेंटीमीटर है, दूसरी साइड निकाल दो। इन ट्रायंगल एओपी, ठीक है, 90 डिग्री के सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज हो गई, तो हाइपोटेन्यूज यानी कि एओ का स्क्वायर बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल हो जाएगा। So OP square plus AO square या O A square, sorry AP square, ठीक है। ए ओ की वैल्यू कितनी है? ए ओ की वैल्यू है फाइव सेंटीमीटर, तो ये हो गया फाइव का square is equal to O P की वैल्यू कितनी है? ओ पी की वैल्यू है थ्री, तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर प्लस ए पी की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है। फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थ्री का स्क्वायर नाइन, उठकर इधर आ जाएगा, तो ये हो गया हमारे पास ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन, ठीक है। और ये जो एपी का स्क्वायर है ये चलो मैं लिख ही देता हूं पहले यहां पर, ये हो जाएगा हमारा एपी स्क्वायर, ठीक है। तो AP will be equals to twenty five minus nine, sixteen, square root के अंदर सिक्सटीन आ गया, एपी की वैल्यू आ गई फोर सेंटीमीटर। अब जो एपी की वैल्यू थी वही वैल्यू किसकी थी? एपी इज इक्वल्स टू था पीबी के, सो PB is equals to आ गया फोर सेंटीमीटर, खत्म बात। This is our answer. यही तो पूछा था, पीबी की वैल्यू पूछी थी हमने, पीबी की वैल्यू निकाल दी, ठीक है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है बच्चों, ज्यादातर आज की क्लास में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, तो बहुत ढंग से तमीज से देखते हुए करो, ठीक है। क्लियर हो गई बात? क्वेश्चन समझ में आ गया सबको? आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है if the angle between two tangents drawn from an external point P to a circle of radius R and center O is 60 degree, then find OP. तो भैया देखो आपको क्या बोला है, बोला है आपको कि रेडियस है R, सर्कल की रेडियस है R, ठीक, और जो दो टेंजेंट पॉइंट P से बन रही है इनके बीच में एंगल है 60 डिग्री का, ठीक है। आपको एंगल गिवन है इस बार, आपको कह रहा है यहां पर क्या निकालो, ओपी की वैल्यू निकालो। ओपी बोले तो दिस, ओपी बोले तो दिस, दिस इज ओपी, ठीक है, दिस इज ओपी। अब ओपी निकलेगी कैसे, सोचो क्या कर सकते हैं, सोच के देखो। राइट एंगल ट्रायंगल में टेंथ क्लास में जो कुछ पढ़ा है सब लगा दो इसमें, लगाओ। क्या क्या पढ़ा है राइट एंगल ट्रायंगल में? पाइथागोरस थ्योरम पढ़ ली, ठीक है, आरएचएस क्राइटेरिया नाइन्थ में पढ़ के आए थे, और सोचो क्या लगा सकते हो यहां पे। राइट एंगल ट्रायंगल के जितने घोड़े हैं सब खोल दो यहां पर। एरिया और भी कुछ है, अबे याद करो chapter number eight, introduction to trigonometry, trigonometric ratio, उससे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। कैसे होगा समझो। देखो अब यहां पर तुम्हारे पास दो ट्रायंगल ले लेते हैं हम इन्हें, मैं ओ बी को भी मिला लेता हूं। अब तुम्हारे पास दो ट्रायंगल है, ट्रायंगल O A P और ओ बी पी। तुम्हें पता है ये एंगल 90 डिग्री होगा, क्यों? क्योंकि आपका ओ ए रेडियस है और पी ए क्या है, आपका टेंजेंट है, तो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पर दोनों परपेंडिकुलर होते हैं। सेम गोज फॉर दिस, ये भी हमारा ओ बी रेडियस है, पी बी क्या है, टेंजेंट है, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पर परपेंडिकुलर होंगे। दोनों को हम क्या प्रूव कर देंगे, हमें पता है कि एंगल ए पी बी कितना है, 60 डिग्री है, गिवन है हमें, ठीक है, गिवन है हमें। तो हम प्रूव कर देंगे इन दोनों को क्या, हमारा कॉन्ग्रुएंट। और अगर ये कॉन्ग्रुएंट हो गए बच्चों, तो कॉन्ग्रुएंट होने के बाद क्या होता है, कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स होते हैं इक्वल, तो ये वाला और ये वाला इक्वल हो जाएगा, यानी कि 60 डिग्री को हमें इक्वल इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना, तो दोनों हमारे 30 30 डिग्री हो जाएंगे, बात खत्म, ठीक है। ऊपर वाला एंगल आ गया 30 डिग्री, ठीक है, एक एंगल है 90 डिग्री, राइट एंगल ट्रायंगल में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो लग सकता है। तुम्हारे पास क्या है, रेडियस है, तुम्हें क्या निकालना है, इस एंगल के सामने वाली साइड क्या हो जाएगी, एंगल के सामने वाली साइड तुम्हारी हो गई क्या, एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर, 90 डिग्री के सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज। एंगल हाइपोटेन्यूज और परपेंडिकुलर में रिलेशन क्या होता है, लगा दो, sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, लगा के सॉल्व कर लो। तो देखो भाई अपने पास क्या आएगा, आ जाओ। तो हम सबसे पहले लेंगे in in triangle O A P and triangle O B P. अपने पास सबसे पहले क्या आ जाएगा, angle O A P is equal to angle O B P, दोनों ही हमारे कितने हैं, 90 degree. Right angle equal prove कर दिए, OP is equal to हो जाएगा ओपी के, कॉमन साइड, दोनों ट्रायंगल की हाइपोटेन्यूज भी इक्वल प्रूव कर दी है, ठीक है। ये 90 डिग्री के सामने वाली साइड, ये 90 डिग्री के सामने वाली साइड, दोनों ट्रायंगल की हाइपोटेन्यूज प्रूव कर दी है equal. O A is equals to O B, reason radius of a circle. तो भाई एक राइट एंगल ट्रायंगल की हाइपोटेन्यूज और एक साइड जब दूसरे राइट एंगल ट्रायंगल की हाइपोटेन्यूज और एक साइड के इक्वल हो जाती है तो वहां पर लगता है हमारा RHS criteria. RHS congruency criteria से हमारे पास क्या आ गया, हमारा triangle OAB is congruent to triangle O, sorry triangle OAP is congruent to triangle OBP। खत्म, OAP OBP के कॉन्ग्रुएंट हो गया। अब अगर ये कॉन्ग्रुएंट है तो हमारा बाय सीपीसीटी क्या आ जाएगा, बाय सीपीसीटी अपना हो जाएगा angle APO, angle APO is equals to angle BPO, ठीक है। तो अब आप जानते हो ये किसके इक्वल हो जाएगा, angle APO is equals to हो जाएगा हाफ ऑफ एंगल APB। तो एंगल APB की वैल्यू है 60 डिग्री, तो ये हो गया one upon two into sixty degree, two से डिवाइड करेंगे तो एंगल APO अपने पास आ गया 30 डिग्री, मैंने बोला था, और एंगल BPO भी आ गया 30 डिग्री। खत्म बात। अब तुम ले सकते हो कौन सा triangle, in triangle OAP, ठीक है। ये एंगल 30 डिग्री है, सामने वाली साइड परपेंडिकुलर है, नीचे वाली साइड हाइपोटेन्यूज है। 90 डिग्री के सामने वाली साइड तो हाइपोटेन्यूज होती है। एंगल परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज में रिलेशन क्या होता है, sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse. तो sine 30 degree is equal to हो जाएगा परपेंडिकुलर कितना है भाई, परपेंडिकुलर है ओ ए अपॉन हाइपोटेन्यूज कितना है भाई, हाइपोटेन्यूज है हमारा OP. Sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse लगा दिया यहां पर, क्या आ जाएगा, सॉल्व कर लो बस। तो ये हो जाएगा साइन थीटा की वैल्यू हो जाती है, साइन 30 डिग्री की वैल्यू होती है one by two, sine thirty degree की वैल्यू होती है वन बाई टू, वैल्यू पुट करिए, ओ ए की वैल्यू, रेडियस की वैल्यू है आर, आर ही लेनी है, क्वेश्चन में आर ही बोली है, तो हो जाएगा आर अपॉन ओ पी। तो ओ पी की मल्टीप्लाई हो जाएगी किसमें, 1 में, ठीक, और 2 की मल्टीप्लाई हो जाएगी आर में, तो O P is equal to आ गया टू इंटू आर, यानी कि भैया यही आपके क्वेश्चन का क्या हो जाएगा आंसर। खत्म बात, two into R is the answer. यानी कि जो भी आपकी रेडियस होगी उसका डबल हो जाएगा ओपी अगर दो टेंजेंट कितना 60 डिग्री का एंगल आपस में बना रही हो तो। सीधी सी बात है, दो टेंजेंट अगर 60 डिग्री का एंगल बना रही है मेरे लाल, तो जो ओपी होगी यानी कि वो पॉइंट जहां से टेंजेंट बनी है उससे जो सेंटर का डिस्टेंस है वो कितना हो जाएगा, आपके सर्कल के रेडियस का डबल, यानी कि टू इंटू आर. किसी को कोई दिक्कत भाई? एक एक पॉइंट बहुत तमीज से चमकाया है, एक एक पॉइंट बहुत तमीज से क्लियर करा है तुम्हें इस क्वेश्चन का। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। क्या कह रहा है भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कह रहा है in the given figure O is the centre of the circle and L N is a diameter, ठीक है। If P Q is a tangent to the circle at K, then K L N is 30 degree, then find P K L. यार ये क्वेश्चन भी सेम ही है, पी के एल निकालना है। अब देखो मैं तुम्हें इस क्वेश्चन को बता नहीं रहा हूं, ठीक है, ऑलरेडी तुम्हें पता है कैसे करना है, ठीक। तुम्हें पता है कि तुम्हारा ओ के, ध्यान से देखो, ओ के और पी के, ओ के रेडियस है, पी के क्या है, ओ के रेडियस है और पी के तुम्हारा क्या है, पी के है तुम्हारा पी के क्या है भाई? पी क्या है तुम्हारी टेंजेंट, तो दोनों के बीच में एंगल हो जाएगा 90 डिग्री। ठीक है, तुम बस कहीं से क्या निकाल लो, एंगल निकाल लो ये वाला, यानी कि एंगल ओ के एल, ये एंगल, ये तुम्हें जैसे ही मिल गया तुम्हारा काम हो जाएगा। अब ये कैसे मिलेगा देखो, ट्रायंगल चेक करो, ट्रायंगल ओ के एल में, ट्रायंगल ओ के एल अगर तुम देखोगे तो इसमें जरा ध्यान से देखो मेरे लाल, जो हमारा ओ के है वो ओ एल के इक्वल होगा, क्योंकि ओ के और ओ एल दोनों के दोनों रेडियस है। ओ के, ओ के और ओ एल दोनों रेडियस है, रेडियस इक्वल होती है। ट्रायंगल की इक्वल साइड के अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, यानी कि ओ एल के अपोजिट एंगल जो है हमारा एंगल ओ के एल और हमारा ओ के के अपोजिट एंगल जो है ओ एल के, ये दोनों इक्वल होंगे, यानी कि ये इक्वल हो जाएगा इसके, तो अगर ये 30 डिग्री है तो ये भी 30 डिग्री होगा, सिंपल। अब ये पूरा का पूरा एंगल है 90 डिग्री, ये पूरा एंगल है 90 डिग्री, उसमें से ये एंगल है 30 डिग्री, 90 डिग्री माइनस 30 डिग्री कर दो, बचा कितना, 90 माइनस 30 हो गया 60, तो ये कितना बचा, ये बचा 60 डिग्री, आ गया तुम्हारा आंसर, खत्म बात, ये लो। ठीक है, पूरा क्वेश्चन डायग्राम में सॉल्व कर दिया। ऐसे क्वेश्चन ऑलरेडी दो करा चुका हूं मैं, इसीलिए नहीं कराया। ठीक है, समझा दिया है तुम्हें पूरा का पूरा, आराम से कर लेना। किसी को कोई दिक्कत है इसमें? चमका कि नहीं चमका, जल्दी से बताओ बच्चों। क्लियर है भाई? मजा आ रहा है ना क्वेश्चन करने में? बढ़िया क्वेश्चन है सारे के सारे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कहता है in figure AP and BP are tangents to circle. AP और बीपी जो है वो टेंजेंट है सर्कल पर, सच that AP is 5 centimetre. तो हमें गिवन है कि ये जो एपी है ये हमारी 5 सेंटीमीटर है। ठीक है, AP is 5 centimetre and angle ABP is 60 degree. तो angle APB, this is APB and this is 60 degree, this is 60 degree. ठीक है, हमसे कह रहा है find the length of chord AB। हमें क्या फाइंड आउट करना है? हमें फाइंड आउट करना है लेंथ ऑफ कॉर्ड AB। क्या कर सकते हैं बताया जाए, बताओ बच्चों क्या किया जाए। क्वेश्चन बहुत इजी है, क्या करोगे? सबसे पहली चीज अगर तुम्हें ध्यान हो, ठीक है, तो यहां पर हम क्या लगा सकते हैं, हमें पता है कि ए पी और हमारा पी ए और पी बी दोनों क्या है, दोनों पॉइंट पी से बनने वाली क्या है, टेंजेंट है, दोनों इक्वल होंगी।
भाई साहब क्या बोला मैंने कि पी ए और पी बी दोनों ही पॉइंट पी से बनने वाली टेंजेंट है, तो ये इक्वल इसके। हमें कुछ नहीं चाहिए, हम अभी खाली बात कर रहे हैं in triangle A P B, in triangle A P B, A B या सॉरी ए पी, या हम बोल सकते हैं P A is equals to P B. आप रीजन जानते हो कि भैया पॉइंट हमारा पी से बनने वाली दोनों टेंजेंट है तो दोनों इक्वल होंगी। तो इसके बाद तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, तुम्हारे पास आ जाएगा कि भैया पी ए और पी बी अगर इक्वल हैं तो ट्रायंगल में इनके अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे, यानी कि पी ए के opposite angle angle P B A और पी बी के opposite angle angle P A B, ये दोनों भी भाई साहब इक्वल होंगे, सीधी सी बात है, ठीक है। तो यानी कि so angle P B A must be equals to angle P A B, ठीक है। और इसे हम बोल देते हैं एक्स के इक्वल, इसे हमने बोल दिया इक्वल्स टू एक्स, ठीक है। अब यहां पर लगा दो बच्चों एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है, यहां पर लगा दो angle sum property. So angle P A B plus angle P B A plus angle A P B, तीनों का सम हो जाएगा 180 डिग्री, ठीक है। इसकी वैल्यू x, PBA की वैल्यू x और एंगल APB, APB की वैल्यू है 60 डिग्री, गिवन है क्वेश्चन में ये रहा, ठीक है। APB की वैल्यू है 60 degree equals to 180 degree, x और x हो गया 2x, 60 degree इधर जाकर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, 180 माइनस 60 करोगे 120, इससे ये खत्म, x की वैल्यू आ गई 60 डिग्री। यानी कि बच्चों तुम देख सकते हो कि इस ट्रायंगल में तीनों एंगल कितने डिग्री के हैं, तीनों एंगल 60 डिग्री के हैं। ऐसा कौन सा ट्रायंगल होता है जिसके तीनों एंगल 60 डिग्री के होते हैं? भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल, क्यों सिरदर्दी लेनी है इतनी, सीधा सीधा लिखो ना। In triangle A B P angle A B P plus oh sorry angle A B P is equals to angle P A B is equals to angle A P B, angle A P B, तीनों की ही वैल्यू हमारी 60 डिग्री है। So triangle A B P is a equilateral triangle, is a equilateral triangle. So अगर भैया इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो अपने पास क्या आ गया? सो, सो हमारा पी ए पी बी और ए बी तीनों इक्वल होंगे। P A is equals to P B is equals to A B. तो हमें तो ए बी की वैल्यू निकालनी है और पी ए की वैल्यू हमें ऑलरेडी दे रखी है। तो A B is equals to क्या हो गया? पी ए की वैल्यू है या ए पी की वैल्यू है 5 सेंटीमीटर, तो A B is equals to आ गया 5 सेंटीमीटर। क्वेश्चन खत्म, पैसा हजम, खत्म बात। ठीक है, क्लियर हो गई बात बच्चों, आ गया समझ में? इजी क्वेश्चन था, बस तुम्हें थोड़े से कॉन्सेप्ट समझ में आने चाहिए। तुमने अगर ढंग से तमीज से लॉजिक लगा लिया तो तुम्हारे क्वेश्चन बच्चों का खेल है, आराम से सॉल्व हो जाएंगे। और cbse में प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, देख सकते हो। ठीक है, तो लल्लू लल्लू लाल क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन बढ़िया है, बस तुम्हें सॉल्व करने की प्रैक्टिस हो जानी चाहिए। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। In figure AB is a chord of length 8 centimeter, a circle of radius 5 centimeter, the tangent to the circle at A and B intersect at P. Find the length AP. हमें क्या फाइंड आउट करना है? हमें ये फाइंड आउट करना है भाई साहब, हमें निकालना है AP, हमें निकालना है AP, ये रहा। ठीक है, अब ये AP निकलेगा कैसे भाई साहब? इन्होंने रेडियस दे रखी है, ठीक है, इन्होंने किसी चीज के बारे में कोई बात नहीं करी है, ठीक, क्यों? क्योंकि इन्होंने तो हमें कुछ बताया नहीं, ना तो इन्होंने हमें इसके बारे में कुछ बताया, ठीक है, कि ये कितना है, ना हमें ये पता है कि भैया हमारा यहाँ पर कुछ भी, हमें कुछ नहीं पता, हमें बस इतना पता है कि ये 5 सेंटीमीटर है, इन भाई साहब का हमें कुछ अभी पता नहीं है, ठीक है, तो हमें तो कुछ ना कुछ तो जुगाड़ करना पड़ेगा भाई। देखो क्या कर सकते हैं, सोचो क्या किया जाए कि हमें ए पी की वैल्यू मिल जाए बस। देखो भाई सीधी सी बात है, तुम ओ को मिलाओगे पी से तो आपका मान लो ये ए बी को इंटरसेक्ट करता है पॉइंट सी पर, तो तुम्हें पता है तुम्हारा ए सी और सी बी जो है वो इक्वल होगा, यानी कि ये भी 4 होगा और ये भी 4 होगा, ठीक है, क्योंकि टोटल 8 है तो ये भी 4 होगा और ये भी 4 होगा, ठीक, और ये एंगल तुम्हारा बनेगा 90 डिग्री का।
तुम लोग प्रूव करना चाहते हो तो कर सकते हो, तुम प्रूव करना चाहो तो भाई करने बैठ जाओ, प्रूव करने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लगे रहोगे बहुत लंबा टाइम जाएगा, क्योंकि सबसे पहले तुम प्रूव करोगे कि भैया तुम्हारा, मैं बता देता हूं कैसे, ट्रायंगल ओ ए पी और ओ बी पी लो, सबसे पहले ले लिया ट्रायंगल ओ ए पी और ओ बी पी। सबसे पहले तुम्हारा A P is equals to P B, equal tangent हो जाएंगी, सेम पॉइंट से बन रही हैं। उसके अलावा तुम्हारा O P is equals to O P, ठीक है, कॉमन साइड है, और O A is equals to O B, क्या है, रेडियस है, दोनों इक्वल। क्या हो गया, दोनों ट्रायंगल हमारे क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रेंट हो जाएंगे। Triangle O A P will be congruent to triangle O B P. Reason बता चुका हूं, A P is equals to B P, O P is equals to O P और O A is equals to O B, ठीक है। क्यों? क्योंकि भैया हमारा एस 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 क्राइटेरिया लग गया। अब इसके बाद, इसके बाद तुम्हारा क्या आएगा, तुम्हें यह पता लग गया, तो हमारे पास आ गया सीपीसीटी से, बाय सीपीसीटी, बाय सीपीसीटी अपने पास आ गया angle A P B is equals to angle B P, sorry angle A P O is equals to angle B P O, ठीक है, ये एंगल इसके इक्वल आ गया। तो अब ले लो इन दोनों ट्रायंगल्स को, किन दोनों को, ट्रायंगल ACP और ट्रायंगल BCP, इन दोनों ट्रायंगल्स को ले लो और इन्हें कॉन्ग्रुएंट प्रूव करो। In triangle ACP and triangle BCP, direct नहीं लिख सकते हम इसे, हम इसे डायरेक्ट नहीं लिख सकते, ठीक है। मैंने तो डायरेक्ट लिख दिया, लेकिन तुम्हें तो बताना पड़ेगा, तो तुम्हें बताने के लिए समझा रहा हूं, ठीक है। क्या करोगे भाई, लिखोगे सबसे पहले AP is equals to AP, sorry AP is equals to BP, दोनों के दोनों पॉइंट P से बनने वाली टेंजेंट है, ठीक है। PC is equals to PC is equals to PC, common side, ठीक है। और angle APC is equals to तुम बता चुके हो एंगल BPC के, क्योंकि एंगल APO और एंगल BPO तो ऑलरेडी इक्वल प्रूव हो चुका है, तो APC और BPC भी हमारे इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो भाई देखो ये साइड इसके इक्वल, ये साइड इसी के इक्वल और ये हमारा इसके इक्वल। तो किसी ट्रायंगल की दो साइड और उनके बीच का एंगल दूसरे ट्रायंगल की दो साइड्स और उनके बीच के एंगल के इक्वल प्रूव हो गया। क्या लग गया बच्चों, बाय S A S criteria, by S A S criteria हमारे पास क्या आ गया, बाय एस ए एस क्राइटेरिया निकल कर आ गया कि भैया आपका triangle A P C is congruent to triangle B P C. अब ये आ गया, ठीक है। तो बाय सीपीसीटी क्या हो जाएगा, बाय सीपीसीटी अपने पास क्या निकल कर आ गया, सबसे पहले तो हमारा A C is equals to आ गया बी सी के, A C is equals to आ गया बी सी के। तो यहां से ए सी और बी सी की वैल्यू क्या हो गई, A C is equals to B C is equals to one point two A B, यानी कि ये वैल्यू आ गई। ए बी की वैल्यू कितनी है, ए बी की वैल्यू गिवन है हमें कितनी, एट, एट का हाफ कर दोगे तो ये आ गया हमारा फोर सेंटीमीटर, ठीक है। अब तुम्हें पता है, तुम जानते हो कि सबसे पहले देखो, जब ओ से तुम सी को मिलाते हो, जब तुम ओ से सी को मिलाते हो तो ओ सी क्या कर रहा है, ए बी को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, तुम्हारा ए सी और बी सी में। तो यहां पर क्या होगा, angle O C A 90 degree हो जाएगा, क्योंकि हमने क्लास नाइन्थ में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा है। क्या पढ़ा है बच्चों, ध्यान से सुनना जो मैं बोलने जा रहा हूं। हमने पढ़ा है कि भाई जब आप सर्कल के सेंटर से कॉर्ड को बाइसेक्ट करने के लिए एक लाइन बनाते हो तो वो लाइन कॉर्ड पर परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। तो इसी चीज का हम इस्तेमाल करेंगे as OC bisect bisect AB, क्योंकि तुम्हें दिख रहा है कि ओसी क्या कर रहा है, ओसी ऊपर वाले एबी को एसी और बीसी इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, दोनों फोर फोर सेंटीमीटर बना रहा है वो। तो हम कहेंगे as OC bisect AB so angle OCA is equals to 90 degree, ठीक है। क्लास नाइन्थ का कॉन्सेप्ट है कि भैया अगर सर्कल के सेंटर से एबी यानी कि सर्कल के सेंटर से कॉर्ड को बाइसेक्ट करने के लिए कोई लाइन बनती है तो वो क्या करती है, वो परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। तो ये बन गया। अगर ये बन गया बच्चों तो अपने पास क्या आ जाएगा, इन ट्रायंगल, इन ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल ले लो भाई, in triangle OCA, right angle triangle है, तुम्हें यहां से ओसी की वैल्यू मिल जाएगी कुछ ना कुछ। क्या वैल्यू मिलेगी देखो, ओसी की वैल्यू निकालो क्या आएगी बताओ भाई, ओसी की वैल्यू क्या आएगी देखो, ये हो जाएगी in triangle OCA, right angle triangle है, 90 डिग्री के सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज, तो हमारा OA हाइपोटेन्यूज हो गई, तो OA का square is equals to OC का स्क्वायर प्लस AC का स्क्वायर, खत्म बात। तो OA की वैल्यू कितनी है, OA 5, ये हो गया 5 का square is equals to OC, OC की वैल्यू हमें निकालनी है प्लस AC, AC की वैल्यू है फोर, ऑलरेडी पता है हमें, ये रही, ठीक है, फोर सेंटीमीटर, फोर का स्क्वायर, फोर इसका स्क्वायर इधर आ जाएगा, माइनस हो जाएगा और स्क्वायर जो है वो इधर आकर स्क्वायर रूट हो जाएगा। तो अपने पास हो गया बच्चों कितना हमारा O C is equals to square root के अंदर फाइव का स्क्वायर करेंगे ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर इधर आकर माइनस हो गया तो माइनस के फोर का स्क्वायर करोगे तो कितना, फोर का स्क्वायर करेंगे तो ये आ गया sixteen. So O C is equals to square root के अंदर नाइन, तो ओ सी की वैल्यू आ गई प्लस माइनस नाइन, तो माइनस नाइन तो ले नहीं सकते क्योंकि जो लेंथ है वो हमारी इस माइनस में हो नहीं सकती, तो ये हो गया हमारा plus three, sorry minus three, plus minus three आएगा ना, नौ, नाइन को स्क्वायर रूट से बाहर निकालेंगे प्लस माइनस थ्री आएगा, माइनस थ्री ले नहीं सकते क्योंकि लेंथ तो नेगेटिव हो नहीं सकती, तो प्लस थ्री आ गया। O C is equal to आ गया थ्री सेंटीमीटर, ओ सी हो गया थ्री सेंटीमीटर। और अब हम एज्यूम कर लेते हैं let CP is equals to x, ठीक है, OC हो गया थ्री सेंटीमीटर और CP को मैंने बोल दिया x, ये हो गया थ्री सेंटीमीटर और CP को मैंने बोल दिया x। अब क्या करो, अब अपना ट्रायंगल ले लो, कौन सा ट्रायंगल, ओ ए पी, ठीक है, ये वाला ट्रायंगल लो, ठीक, और इसमें क्या करो बच्चों, अपना क्या लगा दो, पाइथागोरस थ्योरम लगा दो। लगाओ जरा, क्यों भाई पाइथागोरस थ्योरम लगाने को क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि ये तो 90 डिग्री है, ठीक है, ये कितना है, ये तो 90 डिग्री है, तुम्हें पता है ये 90 डिग्री है, तो इसका स्क्वायर इक्वल हो जाएगा इसके स्क्वायर प्लस इसके स्क्वायर के, ठीक है। सॉल्व करो, क्या आएगा सॉल्व करने के बाद, देखो जरा क्या आएगा भाई, बताओ, लगाओ जरा स्क्वायर। क्वेश्चन बढ़िया है ये वाला, बेहतरीन क्वेश्चन बनेगा ये, देखो अभी। तो तुम करोगे in triangle O A P, in triangle O A P तुम्हारे पास क्या आएगा, तुम्हारे पास आ जाएगा तुम्हारा ओ पी का स्क्वायर, राइट एंगल ट्रायंगल में ओ पी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू किसके, ओ ए के स्क्वायर प्लस ए पी के स्क्वायर के, O A square plus A P का स्क्वायर, ठीक है। तो ओ पी की वैल्यू कितनी है, ओ पी की वैल्यू हो जाएगी हमारी कितनी, देखो ओ पी कितना हो जाएगा हमारा, ओ सी प्लस सी पी, यानी कि थ्री प्लस एक्स, तो ये हो गया थ्री प्लस एक्स, का whole square is equal to O A की वैल्यू है पाँच, तो पाँच का होल स्क्वायर प्लस ये हो गया ए पी। तो ये हो जाएगा हमारा कितना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा ए स्क्वायर यानी कि थ्री का स्क्वायर हो गया nine plus x square plus two A B यानी कि टू थ्री जा सिक्स एक्स, ठीक है, is equal to twenty five plus A P का स्क्वायर, ठीक है। इतना सबको क्लियर हो गया यहां से, आगे समझ में बच्चों ये। अब देखो नाइन को इधर ले जाओ, अपने पास कितना आ जाएगा, अपने पास आ गया x square plus six x is equals to nine इधर जाएगा तो ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन हो जाएगा sixteen plus A P square, ठीक है। इसे ऐसे ही रखते हैं, इसे रखते हैं ऐसे ही, इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। अब सेम चीज करो किसमें बच्चों, सेम चीज करो हमारा इस ट्रायंगल में, किसमें, जिसका नाम मैं लेने जा रहा हूं, ध्यान से देखो, triangle A P A C P में, ट्रायंगल ए सी पी में भी सेम चीज करो। ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है, ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है, बस इसके लिए हाइपोटेन्यूज ये हो जाएगी और बाकी दोनों साइड ये हो जाएंगे। तो सेम काम करो जल्दी से। तो देखो अपने पास क्या आएगा, ये आ जाएगा हमारे पास इन ट्रायंगल ए पी सी। बेहतरीन क्वेश्चन है भाई साहब ये वाला क्वेश्चन में मस्त क्वेश्चन है एकदम। तो अपने पास आ गया ए पी का square is equals to A C का स्क्वायर प्लस हमारा पीसी का स्क्वायर, ठीक है। तो एपी की वैल्यू तो पता नहीं है, is equals to AC की वैल्यू हमें पता है कितनी, एसी की वैल्यू कितनी है बच्चों, एसी की वैल्यू है हमारी कितनी, ये रही फोर, और सीपी की वैल्यू है एक्स, तो ये हो गया फोर का स्क्वायर प्लस हमारा एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये आ जाएगा AP square is equals to four का स्क्वायर करेंगे सिक्सटीन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। Equation number two, equation one minus equation two कर लो, equation one minus equation two कर लो। सो ये है अपने पास कितना, या equation two minus equation one कर लो, दोनों में से एक चीज तो करनी पड़ेगी। तो अपने पास आ गया sixteen plus A P square minus A P square is equals to x square plus six x minus sixteen minus x square, क्योंकि माइनस की जब अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों माइनस के हो जाएंगे, ठीक है। माइनस एक्स स्क्वायर से ये गया, ठीक है, इससे हमारा ये खत्म। तो अपने पास कितना आएगा निकलकर, ये इधर आ जाएगा सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन हो गया thirty two is equals to ये हो जाएगा हमारा सिक्स एक्स, एक्स इधर डिवाइड में आ जाएगा तो ये आ गया थर्टी टू बाय सिक्स, ठीक है। इससे इसे करेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई, एक्स की वैल्यू निकल कर आ जाएगी बच्चों हमारे पास कितनी, ये आ जाएगा हमारे पास, इसे कर लेते हैं टू से अपना डिवाइड, तो हो जाएगा सिक्सटीन बाय थ्री। एक्स की वैल्यू आ गई सिक्सटीन बाय थ्री, एक्स की वैल्यू आ गई सिक्सटीन बाय थ्री। अब इस एक्स की वैल्यू को उठाकर बस यहां पर पुट कर दो, उसके बाद सॉल्व कर लो, तुम्हारे पास तुम्हारा आंसर निकल कर आ जाएगा। किसी को कोई दिक्कत है इस क्वेश्चन में तो मुझे बताओ। देखो हो सकता है कहीं ना कहीं, वैसे मैंने कहीं छोड़ी तो नहीं है कैलकुलेशन एरर की जगह, मैंने कोई छोड़ी तो नहीं है, बट स्टिल एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है। थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया, x square plus two three जा सिक्स एक्स, ठीक है, फाइव का स्क्वायर हो जाएगा twenty five, A P square, ठीक है, नाइन इधर आकर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन हो गया sixteen, x square plus six x, ठीक है, सब सही है, इक्वेशन नंबर वन बन गई। यहाँ पर आ जाओ, ठीक है, A P square is equal to A C square plus P C square, A P की वैल्यू हो गई से ये हो गया फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, एक्स का स्क्वायर हो गया एक्स स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करा, इक्वेशन हमने कर दिया equation one minus equation two, so equation one हो गई sixteen plus A P square minus A P square, और ये x square plus six x minus sixteen minus x square, ठीक है। तो हमारा एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर गया, ए पी स्क्वायर से ए पी स्क्वायर गया, माइनस सिक्सटीन इधर आकर प्लस हो गया, ठीक है, और अपने पास क्या आ गया six x is equal to thirty two, ठीक है, सिक्स हमारा डिवाइड में आ जाएगा, थर्टी टू से डिवाइड करेंगे तो ये आ गया कितना two by sixteen by thirty three, ठीक है, एक्स की वैल्यू सिक्सटीन बाई थ्री आ गई, इसे यहां पर रखकर सॉल्व कर लो, ठीक है, तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, तुम्हारे पास वैल्यू निकल कर आ जाएगी किसकी, देखो सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, A P is equals to आ जाएगा तुम्हारा, A P is equals to आ गया स्क्वायर रूट के अंदर, ये स्क्वायर इधर जाएगा तो स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो सिक्सटीन प्लस एक्स स्क्वायर यानी कि हमारा सिक्सटीन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। इसे तुम सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हो, तुम्हारे पास एपी की वैल्यू आ जाएगी। खत्म क्वेश्चन, टाटा गुड बाय गया, हो गया, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, टाइम लगाने वाला है। I hope सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
चलो तो अब इस क्वेश्चन को यहीं पर खत्म करते हैं और इस क्वेश्चन के साथ अपनी आज की इस क्लास को भी हम बच्चों यहीं पर एंड करते हैं, ठीक है। चलो भाई, बाकी मैं तुमसे मिलूंगा सीधा अब नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट क्लास के साथ। तब तक के लिए सभी बच्चे अपना ध्यान रखो, ठीक है। I hope तुम्हें आज की क्लास में मजा आया होगा, सारी चीजें समझ में आई होंगी। मिलते हैं सीधा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा और बाय बाय बच्चों।